बड़ी अपडेट हुई है लीक Toyota इनोवा 2023 को लेकर दो बड़ी अपडेट्स आ चुकी हैं। स्वागत है आप सबका Motor wave में। फटाक से सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिएगा और लाइक कर दीजिएगा। Toyota इनोवा को लेकर दो बड़ी अपडेट आई हुई हैं कि गाड़ी में अब एडास जैसी फीचर देखने को मिलेंगी, ये कंफर्म हो चुका है। और उसके साथ ही साथ दूसरी अपडेट ये है कि आपको सनरूफ भी देखने के लिए मिल जाएगा। इससे पहले वाली किसी भी इनोवा के मॉडल्स में सनरूफ नहीं आती थी, पर न्यू वाली हाई क्रॉस मॉडल में आपको एडास जैसी एडवांस फीचर के साथ ही साथ सनरूफ भी देखने के लिए मिलेगा। हाल ही के रिपोर्ट में ये खुलासा हुआ है कि फिलीपींस, इंडोनेशिया और मलेशिया में इनोवा हाई क्रॉस जिनेक्स नाम से लॉन्च करी जाएगी, पर इंडिया में जिस तरह से इनोवा क्रिस्टा नाम से चल रही है, अपकमिंग मॉडल में इनोवा हाई क्रॉस के नाम से लॉन्च करी जाएगी। तो इससे तो एक बात कंफर्म हो गई है कि इंडिया में इनोवा हाई क्रॉस की लॉन्च कंफर्म है, जो कि 2023 नवंबर महीने तक लॉन्च हो जाएगी। और ये भी है कि ये पहली हाइब्रिड इनोवा है। और ये बात भी रिपोर्ट में निकल कर आ रही है कि इस बार रेयर व्हील ड्राइव ना होकर ये गाड़ी फ्रंट व्हील ड्राइव देखने के लिए मिलने वाली है। रिपोर्ट्स के मुताबिक ये भी है कि इनोवा क्रिस्टा और हाई क्रॉस मॉडल दोनों के दोनों ही सेल करी जाएंगी और दोनों ही मॉडल से डीजल इंजन को हटा दिया गया है। कहने का मतलब ये है कि डीजल वेरिएंट्स अब मैन्युफैक्चर नहीं करी जाएंगी। वैसे तो हाई क्रॉस 30 तक की माइलेज दे देगी, क्योंकि ये गाड़ी हाइब्रिड है, तो काफी हद तक इनोवा हाई क्रॉस अपने बायर्स को अपने तरफ आकर्षित तो करेगी ही। उसके साथ ही साथ न्यू fortuner भी अगले साल देखने को आने वाली है, जिसके बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो फिर मुलाकात होगी आपसे, तब तक के लिए लाइक और सब्सक्राइब वाला बटन दबा कर जाइएगा।